नमस्कार मैं भाशा और आप देख रहे हैं निउस क्लिक पर खोच खबर कायक्रम आज अपने कायक्रम में मैं आप से करूँगी कुछ सीधे सीधे सवाल ऐसे सवाल जो इस समय वाटसप और सोशल मीडिया पर प्रचुर मातरा में पूछे जा रहे हैं देश के नागरिकों से और वह सवाल बहुत दिल्चस्प हैं क्योंकि यह सवाल पूछने वाले लोग यह तमाम अलग-अलग धंग से जो प्रचार प्रसार चल रहा है यह भारत को सीधे सीधे जोड़ रहे हैं अफगानिस्तान से और तालिबान से आईए देखते हैं अपने देश में चल क्या रहा है कुछ बहुत सीधे सीधे से सवाल क्या आप पेट्रोल डीजल की बेताहाशा जो कीमते बढ़ रहे हैं उससे परिशान है और सरकार से इस बारे में कुछ पूछना चाहते हैं अब दुनिया में और खास और से भारत जो ले रहा है कच्चा तेल उसमें 36 फीसदी 36 फीसदी कच्चा तेल सस्ता हुआ है तब आखिर भारत में 43 फीसदी 43 फीसदी पेट्रोल डीजल क्यों मेहंगा हुआ है क्या आप यह पूछना चाहते हैं सरकार से कि रसोई गैस की कीमत फिर अगस्त में जी हां इसी 18 अगस्त में 25 रुपे फिर क्यों बढ़ाई गई क्या आपको इससे लेकर गुसा है पिछले महीने जुलाई में 25 रुपे और बढ़ी थी और आपको यादी होगा कि इस साल जनवरी से लेकर अब तक एक सिलेंडर पर रसोई गैस सिलेंडर पर 165 रुपे बढ़ाए जा चुके हैं कि आप यह सारे सवाल इस सरकार से पूछना चाहते हैं अगर हां तो हो सकता है कि आपको जवाब मिले जिस तरह से भारती जनता पार्टी के नेता ने और तमाम भक्त गड़ों ने सीधे सीधे जवाब दिया कि अगर पेट्रोल डीजल से बहुत परिशानी है तो अफगानिस्तान का टिकट कटाओ अगर तुम्हें इस उस पे सवाल उठाना चाहते हैं तब आप अफगानिस्तान चले जाइए यह सब मैं अपने मन से नहीं कह रही यह सब इस देश में हो रहा है अब देखी बहुत दिल्चस्प दिरिश्य दिखाई दे रहा है उत्तर प्रदेश पे जी हां उत्तर प्रदेश पे इस सब में ना होना है और ऐसा लग रहा है कि उनके लिए जो पूरा का पूरा प्रक्रण चल रहा है अफगानिस्तान में जिस तरह से अफगानिस्तान में जब अमरीका की सेना बाहर गई उसका समर्थन बाहर गया ताश के पत्तों की तरह पूरी की पूरी अफगान सरकार और पूरी स ऐसा लग रहा है कि भारत ही में तालीबान का भविश्य आफगानिस्तान का भविश्य तै किया जाएगा जिस तरह से 2022 के चुनाओं के लिए योगी खुद जो वहां के मुख्यमंतरुी हैं योगी आदितिनाथ वह या उनकी पूरी की पूरी टीम हिंदू-मुसल्मान करने त कोशिश हो रही है वह बहुत खतर्नाख है अब आप देखिए उत्तरप्रदेश के भाष्पा की प्रमुक हैं स्वतंत्रदेव उन्होंने बगायदा धerson काते हुए कहा आपको पता नहीं है देश का प्रधान मंत्री कौन है देश का मुख्य मंत्री कौन है आपको टेर्रिस्ट का पक्ष लेते हुए इस बात का ध्यान रखना चाहिए सिर्फ मामला यहां नहीं रुका हमने यह भी देखा कि किस तरह से योगी आदितनाथ ने बकाइदा लखनों में विधान सभा में सीधे सीधे यही बात रखी और उन्होंने कहा कि इन तमाम नेताओं का जो पक्ष ले रहे हैं तालिबान का उनका परदा फाश होना चाहिए यहां हम आपको बता दें कि समाजवादी पार्टी के संबल से जो सांसद हैं शफीकुर रह्मान बरक उनके उपर सिडिशन का चार्ज लगाया गया है मामला दर्स किया गया है और वह खुद अपनी तरफ से कह रहे हैं कि उनका जो पूरा बयान है वो तोड मोडोड के रहे हैं उनसे सीधे सीधे पूछ रहे हैं उससे उनका इरादा बहुत साफ लग रहा है इरादा बहुत साफ है कि देश के प्रधान मंत्री नरेन मोदी देश के ग्रह मंत्री अमिश्या विदेश मंत्री इन सब से तो यह टीवी चैनल नहीं पूछ रहे कि आखिर आपका त पुटनितिक रासता अपनाया है, जो खबरें पहुंच रही हैं, जो खबरें हमारे सामने हैं, उससे यह जाहिर है कि भारत सरकार एक डिपलोमेटिक रासता वारता, तालिबान के जो पूरा का पूरा नएा नितरितू आया है, उससे कर रही है, जिस तरह से बहां से भारत कि लोग वापस आये अफगानिस्तान से उससे भी बहुत साफ है लेकिन आप देखिए अगर टीवी चैनल आप देखते हैं अगर आप अखबार पढ़ते हैं कहीं पर भी कोई सवाल देश में जो सरकार चला रहे हैं उनसे नहीं पूछ रहे हैं वह सीधे सीधे एक या दो मुसल और देश क्या स्टैंड होगा ये ये मुसलमान तै करेंगे एज इंडिवीज्वल इंडियन सिटिजन तै करेंगे कि हमें तालिबान से क्या रिष्टा रखना चाहिए तालिबान के पक्ष में खड़ा होना चाहिए तालिबान के विरोध में खड़ा होना चाहिए और यह तब हो रहा है जब हम देख रहे हैं सोशल मीडिया सही तमाम जगों पे बहुत बड़ी संख्या में लोग इस बात को दोहरा रहे हैं कि तालीबान का जो खौफनाक शाशन था उसे कोई भूला नहीं है उसे याद रखना बहुत जरूरी है ये कहने वाले लोगों की जो जमात है लोगों की जो संख्या है वो बहुत अच्छी खासी है लेकिन हमारे प्रियर टीवी चैनल वरिष्ट पत्रकार सुबह से शाम तक बहस करने वाले लोग पूरा का पूरा परिद्रिश्य बदल कर देश की जनता के सामने ऐसे रख रहे हैं जैसे भारती मुसलमान को भारती होने की पहली केटेगरी पहला जो एक्जाम है वह पास उनके टीवी चैनल में करना होगा और उन्हें बताना होगा कि वे तालिबान से कितनी नफरत करते हैं तालिबान के इर्दगिर्द अफगानिस्तान के इर्दगिर्द जिस तरह की नफरत पहलाई जा रही है जिस तरह से चुन-चुन के लोगों को निशाने पिलिया जा रहा है इसमें एक नाम स्वरा भासकर का भी है अब आप देखिए कि स्वरा भासकर का कोई रिष्टा दूर दूर तक तालिबान से नहीं है अफगानिस्तान से नहीं है लेकिन जो भक्त गड़ों की टीम है जो ट्रोल टीम ह वह कोशिश कर रही है कि स्वरा भासकर को चारो तरफ से घेर कर एक हिंदू तालिबान किस तरह से भारत में काम कर सकता है इसकी एक मिसाल पेश करने की कोशिश वह पूरी तरह से कर रहे हैं मुझे लगता है आज की तारीख में तालिबानी संस्कृती तालिबानी विचारधारा चाहे वह इसलाम की हो या हिंदू धर्म की किसी भी तरह का तालिबान हमें गवारा नहीं यह कहना आज किसी भी समय की तुल्ना में बेहद जरूरी है आएए इन तमाम टीवी चैनलों को इन तमाम वरिष्ट पत्रकारों को हम और आप ले चलते हैं अफगानिस्तान और दिखाते हैं कि वहाँ पर तालिबान से कौन लड़ रहा है कौन जान बचा के भाग रहा है वे कौन लोग है जो एक जहाज के उपर सवार हो जाते हैं किसी भी तरह से पकड़ ले की कोशिश करते हैं जहाज उपर उड़ता है और वे गिर जाते हैं ये वे कौन लोग हैं क्या ये लोग अफगानिस्तान के नहीं हैं क्या ये लोग मुसल्मान नहीं हैं यहाँ पर इस बात को दर्स कराना बहुत जरूरी है क्या अफगानिस्तान के भीतर जो लोग तालीबान का विरोध कर रहे हैं तालीबान के निशाने पर आ रहे हैं तालीबान की गोलियों से मारे जा रहे हैं वे सब उसी धर्म के हैं जिस धर्म का तालीबान है लिहाजा तालिबान को सामने रखके जो धर्म के आधार पे नफरत पहलाई जा रही है वह सौ फीसदी गलत है शायद यही वज़ा है कि तालिबान एक ऐसा परियाय बना इतने सालों में कि हम भारत सहीत बाकी जगों पर भी जब भी कोई धर्म कट्टर बनता है जब भी कोई धर्म औरतों के खिलाफ खड़ा होता है जब भी कोई धर्म human right के खिलाफ खड़ा होता है तो हम कहते हैं कि इसक हम ऐसे ही इस्तमाल करते रहें और आप देखिए आपको इस समय स्क्रीन पर दिखाई दे रहा होगा तालिबान ने जब फतह किया काबुल उस समय जो सबसे पहला विरोध हुआ वह विरोध किस ने किया वह विरोध वहां की औरतों ने किया वे औरतें बंदूख का सामना करते हुए पूरी हिम्मत और दिलेरी के साथ खड़ी थी पोस्टर लेकर अपनी भाशा में वह नारे लगा रही थी तालिबान के अत्याचार के खिलाफ जिस से साफ जाहिर होता है कि अफगानिस्तान की औरत को बहुत दर्द और दुख है बहुत परेशान है क्योंकि बहुत ही उन्हें हासिल हो पाई और यह उन्होंने लड़के हासिल की यहां यह भी याद करना बहुत जरूरी है कि तालिबान का जब शाशन 96 में आया था उससे पहले वहां मुजाहिदीनों का शाशन था और ठीक उससे पहले वहां पर वामपंध समर्थक सरकार थी जिसे किस तरह से गिराया गया यह सब इतिहास में दर्ज है लेकिन यह पूरा दौर वह था जब अफगानी औरत को हर तरह की बुनियादी आजादी और अधिकार मिला हुआ था लिहाजा जब हमें अपनी स्क्रीन पर दिखाई देता है औरतों का सामने आना तालिबान से सीधे सीधे टक क कर लेना हमें दिखाई देता है एक ऐसी अफगानी फिल्मेकर का बयान जो दर्स कराना चाहती है कि किस तरह से तालिबान से लड़ने के लिए अफगान को पूरी दुनिया ने अकेला छोड़ दिया जो सही नहीं है वो अपनी बिरादरी से अपील करती है कि उनके सामने देखिए जो CNN ने जिस पूरी खबर को दिखाया है किस दिलेरी से ये महिला रिपोर्टर अपनी टीम के साथ रिपोर्ट कर रही है तालिबान के जो लोग वहां खड़े हैं बंदूग के साथ खड़े हुए हैं उनके साए में वह किस तरह से बोल रही है यह जो हिम्मत है य बहुत दुख के साथ कहना पड़ रहा है कि जब हम बात कर रहे हैं अफगानिस्तान की जब हम बात कर रहे हैं तालिबान की वहां पर जमीन पे जो कुछ घटित हो रहा है जो लोग सामने आ रहे हैं जो लोग प्रोटेस्ट में खड़े हुए हैं या जो लोग कोशिश कर र सारह है वह सत्ता में आ रहा है सत्ता में आ चुपा है तो उसे किस तरह से उसके साथ डील किया जाए यह जो कूटणितिक रिश्ते हैं इन रिश्तों के बारे में हम बात नहीं कर रहे हैं और शाय। है यहां भारती लोकतंत्र के तमाम खंबे हैं खास तोर से जो पॉलिटिकल फ्रेमवर्क है वह जिस तरह की चुप्पी अपनाए हुए है क्योंकि अभी तक हमारे पास कोई आधिकारिक बयान ना तो प्रधान मंत्री का है ना ग्रिह मंत्री का है ना विदेश मंत्री का है कि हम अफगानिस्तान में और तालिबा के साथ क्या करने जा रहे हैं शायद आज सबसे बड़ी चुनौती ये है हमारे आपके और भारती लोगतंत्र के सामने कि एक तरफ जो तालिबान का खौफनाक चहरा जो उसकी पूरी की पूरी सोच है उसके खिलाफ जो संगर्ष चल रहा है उसे हम सामने रखें उसको इर् दुनिया के सामने रखें उसके साथ साजा करें और साथ ही साथ अफगानिस्तान में अफगानिस्तान की बरबादी के लिए किस तरह से अमरीका जिम्मेदार रहा है किस तरह से अमरीका ने 20 साल जो वार ओन टेरर के नाम पर वहां पर आतंक का साया बरपा किया था जिस तरह से इस पूरे देश को इस पूरे मुल्क को तबाह किया था उसे याद रखें उस बरबरता को सामने रखें वरना किसी भी सब्समाज के लिए यह तमाम तस्वीरें आपको दिखाई दे रही हैं जो कुछ अफगानिस्तान में हो रहा है जिस तरह से वहां का नागरिक जान बच कर भाग रहा है चाहे हवाई अड़े पर पहुच रहा हो गोली खा रहा हो एरोपलेन पर चड़ रहा हो या अंदर बैठे गोली का इंतजार कर रहा हो यह सारी जो चबियां हैं यह सब पूरे विश्व के लिए बेहद चिंता जनक चबियां हैं क्योंकि निश्चित तोर प इस तबाही के कगार पर लाने में तमाम शक्तियों का हाथ रहा है और उसकी जिम्मेदारी उन पर डाली जानी चाहिए आज का दिन यानि 20 अगस्त एक ऐसे दिलेर हिंदुस्तानी को याद करने का दिन है उनकी शहादत को याद करने का दिन है जिनकी हत्या सिर्फ इसलिए की गई क्योंकि जो धर्म के ठेकेदार हैं धर्म के ठेकेदारों पर टिकी हुई जो संस्थाएं हैं उन्हें उनका जिन्दा रहना पसंद नहीं आ रहा था नरेन धा बोलकर की आज ही की दिन 2013 में हत्या की गई थी वह पेशे से डॉक्टर थे और बहुत लंबे समय से अंधविश्वास के खिलाफ एक मुहिम चला रहे थे जिस तरह से उन्होंने अंधविश्वास को तार-तार किया उसका परदाफाश किया तमाम बड़े लोगों से भी सीधे सीधे टकराए शायद यह बात उन तमाम लोगों को पसंद नहीं आई जो लोग धर्म की राजनीती और धर्म की ठेकेदारी करते हैं उन्हें मारने में सनातन संस्था जिसका सीधा सीधा रिष्टा आरेसेस से है उसका हाथ था शायद आज जब हम नरेन धाबोलकर को याद करते हैं याद करना चाहिए तब एक बात दिमाग में आपके हमारे और सबके आने चाहिए नरेन धाबोलकर की हत्या किस ने की जिस धर्म का उन्हों माना जाता है उसी धर्म के रक्षकों, सो कॉल्ड रक्षकों, सो कॉल्ड पैरोकारों की संस्थाओं ने उनकी हत्या की जानि धर्म के आधार पर समान धर्मा की हट्त्या और यह इतिहास बहुत पुराना रहा है नरेंदहा बोलकर क्योंकि धर्म के नाम पर जो चल रहा था पाखंड उसके खिलाव थे इसलिए उन्हें निशाने पर लिया गया और आज जिस तरह का माहौल अफगानिस्तान और तालिबान के इरतगिर्द बनाया जा रहा है जिस तरह से तालिबान को बिना किसी लिंक के भारतिय मुसल्मान से जोड़ कर उसे बैकफुट में डालने की या उस आधार पर हिंदू-मुसल्मान करके आगे की राजनीती करने क की योजना बन रही है साजिशे हो रही हैं इनका परदाफाश करना बेहद जरूरी है शुक्रिया